सही strike price पर ट्रेड करना बहुत ज्यादा सिंपल होता है। चलिए आप मेरे स्क्रीन पर देखिए, मैं आपको समझाता हूं। लेकिन देखो एक बात मैं आपको यह भी समझाता हूं, जब आप ट्रेड करिए ना तो ट्रेडिंग से पहले आपके demat account में मिनिमम जो है टेन थाउजेंड रुपीज बैलेंस रहना चाहिए, तो रहना चाहिए। जब आपके demat account में दस हजार रुपए है तो तभी आप यहां पर ट्रेड करो। अगर आपके demat account में दो हजार रुपए, तीन हजार रुपए, चार हजार रुपए तो आप मत ट्रेड करो। बहुत से लोग क्या सोचते हैं कि अगर हमारे demat account में दो हजार, तीन हजार रुपए है तो हम यहाँ पर ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा बना लेंगे। लेकिन मैं आपको समझा दूं, आप अच्छा खासा पैसा नहीं बना पाओगे। दो हजार रुपए, तीन हजार रुपए कब लॉस हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। तो एक बार फिर से मैं आपको समझाना चाहता हूं, जब आपके demat account में दस हजार रुपए है तो तभी आप यहां पर ट्रेड करिए। अब आपको यह बात समझ में आ गया होगा। देखो मार्केट में ना जिस दिन जिस भी strike price पर, मतलब जिस दिन निफ्टी या बैंक निफ्टी और फिर निफ्टी, मिड कैप निफ्टी सबका मैं आपको बता रहा हूं, जिस दिन जो है एक्सपायरी होने वाला है उस दिन आपको जो है आईटीएम में ट्रेड करना चाहिए। जिस दिन एक्सपायरी है उस दिन आपको आईटीएम में ट्रेड करना चाहिए। और जिस दिन भाई एक्सपायरी नहीं है उस दिन आपको आने वाले strike price पर ट्रेड करना चाहिए, जैसे कि ओटीएम में ट्रेड करना चाहिए। अब ओटीएम का मतलब यह नहीं कि मार्केट से कई कोसों दूर हमें जो है ट्रेड करना चाहिए। ओटीएम का मेरा कहने का मतलब यह है कि आने वाले strike price पर ट्रेड करना चाहिए। और जो है थर्सडे के दिन, मतलब थर्सडे तो निफ्टी का एक्सपायरी होता है, जिस दिन मार्केट में एक्सपायरी हो उस दिन आपको आईटीएम में ट्रेड करना चाहिए। चलो जैसे कि मैं आपको समझा देता हूं ना, मैं यहाँ पर निफ्टी के बारे में आपको समझा रहा हूं, सेम वही फिन निफ्टी और बैंक निफ्टी और मिड कैप निफ्टी सबका आप यहाँ पर समझ लीजिएगा ना। जैसे कि देखो अभी हमारा मार्केट हमारा लाइव है, मार्केट में हमारा कितने का अभी strike price चल रहा है, उन्नीस हजार दो सौ पचहत्तर का strike price चल रहा है। तो अब हमें यहाँ पर जैसे कि मान लो निफ्टी फिफ्टी में हम ट्रेड करने वाले हैं, अगर हमें निफ्टी में कॉल साइड का ट्रेड लेना है तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, कॉल के साइड में देखो सबसे पहले तो फायदा हमारा कब होगा, जब मार्केट हमारा ऊपर के साइड में जाएगा तो तभी हमारा मार्केट में जो है फायदा होगा। तो अब हमें क्या करना है, अगर कॉल के साइड में हमें ट्रेड लेना है तो इसका जो आने वाला strike price है, जैसे कि उन्नीस हजार तीन सौ जो strike price है, हमें उन्नीस हजार तीन सौ का strike price जो है कॉल जो है बाई कर लेना है, तो तभी कॉल बाई कर लेना है, यही सही तरीका है। अब फिर उसके बाद में अगर आपको लगता है कि यहां से मार्केट जो है, इस पॉइंट से मार्केट जो है नीचे गिरने वाला है, तो नीचे गिरने पर तभी तो हमारा प्रॉफिट होगा भाई। अगर आपको पुट बाई करना है तो नीचे गिरने वाला है, तो अब आपको ऐसी कंडीशन में क्या करना है कि मार्केट हमारा उन्नीस हजार दो सौ तिहत्तर के आसपास चल रहा है, तो इसका जो आने वाला strike price है वो क्या होगा, उन्नीस हजार दो सौ पचास जो है इसका आने वाला strike price होगा। तो हमें यहां पर उन्नीस हजार दो सौ पचास का पुट हमें बाई कर लेना है। तो ऐसे ही strike price को आपको सिलेक्ट करना है। यही कहने का मेरा मतलब है कि जो आने वाली strike price है उसी में आपको ट्रेड करना चाहिए। वैसे यदि आपको आईटीएम, एटीएम, ओटीएम के बारे में नहीं पता है तो आप मेरी यह video देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि भाई आईटीएम, एटीएम, ओटीएम होता क्या है, ये आपको समझ में आ जाएगा। अब चलो ये तो आपको मैंने समझा दिया कि जिस दिन एक्सपायरी नहीं रहेगा उस दिन आपको आने वाले strike price पर ट्रेड करना है। अब आपको यह समझाता हूं कि भाई जिस दिन मार्केट में एक्सपायरी रहेगा उस दिन हमें किस बेसिस पर ट्रेड करना है तो आपका जिस दिन मार्केट में एक्सपायरी रहे तो आपको उस दिन जो है आईटीएम में ट्रेड करना चाहिए। अब चलो आईटीएम में क्या होता है वो भी मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि मार्केट जो है हमारा 19,277 के आसपास चल रहा है, तो अब हमारा जो अगर मान लीजिए हमारा मार्केट ऐसा लग रहा है कि भाई ऊपर के साइड में जाने वाला है तो हमें कॉल बाई करना है, तो अब हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा, ऊपर के साइड में जब मार्केट जाएगा तो तभी हमारा प्रॉफिट होगा। तो ऐसे कंडीशन में जो इसका इन द मनी बनेगा तो वो हमारा अंदर का जो strike price बनेगा वो हमारा 19,250 का strike price बनेगा। अब चलो 19,250 का strike price हमारा कहाँ है, ये हम अपने 19,250 के strike price पर हम अपना जो है हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देते हैं। फिर से एक बात समझा दूं, यदि आपको लगता है कि यहां से मार्केट ऊपर के साइड में जाएगा तो इसके अंदर के strike price को ट्रेड करना है जो अभी हमारा गया है। जैसे कि 19,250 के strike price पर आपको ट्रेड करना है, अभी मार्केट हमारा 19,278 के आसपास चल रहा है। अब ठीक वही तरीका यहां पर जो है हमारा, अगर आपको लगता है कि मार्केट यहां से नीचे जाने वाला है तो अगर आज मार्केट में एक्सपायरी है तो आपको क्या करना है, तो इस दिन जो है जो अभी आ, जो आ, इन द मनी का strike price है उसमें हमें ट्रेड करना है। जो इन द मनी का इसका strike price बनेगा नीचे के साइड जाने के लिए पुट के लिए, वो हमारा 19,300 का strike price बनेगा। तो हमें 19,300 के strike price पर हमें ट्रेड करना चाहिए। तो हम यहाँ पर 19,300 के strike price पर ट्रेड करेंगे। जैसे कि आज देखो ना मार्केट में, आज जो है मार्केट में निफ्टी 50 का एक्सपायरी है, तो आज थर्सडे है, तो आपको यहाँ पर बता देता हूँ, एक हम अपना जो है खोल के दिखा देते हैं ना, अपना प्रीमियम का चार्ट जो है ओपन करके दिखा देते हैं। जैसे कि अभी देखो मार्केट हमारा 19,277 के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पर पहले पुट के लिए देख लो कि भाई अगर मार्केट नीचे के साइड में जाएगा तो हमें उन्नीस, नीचे के साइड में जाएगा तो हमें 19,300 के strike price पर ट्रेड करना है। तो हम यहाँ पर 19,300 का पुट जो है ओपन करके बैठे हैं, तो अब इस पुट का प्रीमियम जो उनतालीस रुपए चल रहा है, तो हमें इस उनतालीस रुपए पे ट्रेड करना पड़ेगा। एक बात मैं आपको यह बताना भूल गया कि क्योंकि यहाँ पर देखो एक्सपायरी दिन क्यों हमें आईटीएम में ट्रेड करना चाहिए, इसका मेन रीजन यह है कि हमारा वॉलेटिलिटी ज्यादा रहता है और थीटा डीके उस दिन ज्यादा रहता है। हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पर कम समय में हमें अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाना पड़ता है क्योंकि थीटा डीके होता है, इसीलिए इन द मनी में हमें ट्रेड करना चाहिए। अब जैसे कि देखो यहाँ पर पुट के लिए जो है आज जो अभी मार्केट उन्नीस हजार दो सौ उन्यासी के आसपास चल रहा है, तो पुट के लिए हमें जो 19,300 का strike price जो है सेलेक्ट करना चाहिए ट्रेड करने के लिए। अगर ठीक उसी तरीके से अगर मार्केट यहां से उन्नीस हजार दो सौ उन्यासी के ऊपर जाएगा तो अब हमें ऐसे कंडीशन में मार्केट में हमें किस में ट्रेड करना चाहिए, अब हमें 19,250 का strike price select कर लेना है। चलो मैं यहां पर ओपन करके आपको दिखा देता हूं। तो यहां पर 19,250 का जो strike price है वो चल रहा है हमारा बत्तीस रुपए के आसपास चल रहा है। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देखो, यहाँ 19,250 का strike price जो है बत्तीस तैंतीस रुपए के आसपास चल रहा है। तो अब हमें इस वाले strike price पर ट्रेड करना चाहिए आईटीएम में। अब आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, तो बस भाई यही मैं आपको समझाने वाला था। अब आपको सही, अब भाई इससे बढ़िया मैं नहीं समझा सकता हूं अगर आपके दिमाग में डाउट हो। उम्मीद करता हूं भाई क्लियर हो गया होगा। तो यही मैं आपको समझाने वाला था कि भाई ऐसे ही हम strike price को चूज करते हैं और ऐसे ही मैं ट्रेड करता हूं। तो कुछ इस टाइप में आप अपना जो है strike price select करके ट्रेड कर सकते हो।